तो सबसे पहले हमारा जो सवाल है जो मैं आपसे पुछना चाहूंगा वो maximum spacing between chairs ठीक है तो यह आप लोग बहुत कोई जानते होगे मैंने कुछ वीडियो में यह बताया भी है ठीक है maximum spacing between chairs हम लोग slab में जो reinforcement डालते है ना reinforcement उसको support करने के लिए उसको position पर रखने के लिए उसका effective depth को maintain करने के लिए हम लोग नीचे से क्या करते है spacer bar provide करते है तो यह spacer bar से दूसरे spacer bar का distance है visual distance वो कितना होना चाहिए ठीक है तो वो होना चाहिए आपका maximum one meter इससे जादा नहीं होना चाहिए समझ गया है इसका मतलब क्या है एक square meter में आपका minimum one numbers of minimum one numbers of तो होना ही चाहिए ठीक है one numbers of spacer sorry chair होना चाहिए ठीक है मतलब समझ गया है एक मीटर ही है एक मीटर ही है slap का एक पार्ट काटना एक मीटर एक मीटर का इसके अंडर में minimum एक chair आपका chair bar होना चाहिए ठीक है